मैं घोषणा करता हूं कि अगले वित्तीय वर्ष से बेरोजगारों को हर महीने बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा।
हरे कृष्णा दोस्तों, मैं दीपांशु स्वागत करता हूं आपका CGPSC VYAPAM में एक बहुत ही महत्वपूर्ण और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। कल आप लोगों ने देखा कि गणतंत्र दिवस पर मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा की गई कि पच्चीस सौ रुपये जो है बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा। इस पर जो है आज जो है कैबिनेट मीटिंग में जो पाँच मंत्री है, कैबिनेट के सदस्य जो बोल सकते हैं कैबिनेट मंत्री, वहाँ पे समीक्षा बैठक की गई, बजट पर चर्चा किया गया, क्या है पूरी बातों पर चर्चा करेंगे। साथ में 50% आरक्षण पर फिर से शुद्धि पत्र जारी किया गया। तो इन पूरी बातों पर विशेष फोकस देंगे। तो जल्दी से चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिन्होंने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से जाएं सब्सक्राइब करें। सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने से पहले आप सभी को समक्ष जो है वो माफ़ी मांगना चाहूँगा कि दो दिन तक जो है वीडियो नहीं आया, क्योंकि कुछ फैमिली जो फंक्शन है, आप लोगों के यहाँ भी फंक्शन हुए होंगे और लगभग दो तीन दिन का फंक्शन था, जिसकी वजह से वीडियो नहीं आ पाया और इस चीज़ के लिए हम क्षमा चाहेंगे। लेकिन कल से प्रॉपर वे पे वीडियो आना चालू हो जाएगी। तो फिलहाल अपडेट ये है कि कल मुख्यमंत्री जी ने विशेषकर सीधी सी बात है, गणतंत्र दिवस का मौका था, घोषणा पत्र का एक वादा पूरा करना था और इस सिलसिले में चुनावी वर्ष और बेरोजगारों को कहीं ना कहीं फ़ायदा पहुंचाने की कोशिश की गई। मेहरबान हुए मुख्यमंत्री जी और 2500 बेरोजगारी भत्ता का जो है घोषणा कर दी। अब वैसे तो मुख्यमंत्री जी बहुत सारी घोषणाएं कर सकते थे, जैसे कि एक जो है अनियमित कर्मचारी भी जो है वो भी ताक में थे कि काश हमारी घोषणा हो जाए, और भी दो तीन जो है वादे जो गवर्नमेंट पूरा करना चाह रही है छत्तीस वादों में, तो उनमें से एक वादा बेरोजगारों का चुना गया, क्योंकि जाहिर सी बात है बेरोजगार एक तरफ जहां पे आक्रोशित है, क्योंकि कंटिन्यू पिछले साल से वैकेंसियां निकली नहीं है, नियुक्तियां हुई नहीं हैं, तो सब बेरोजगार जो है कहीं ना कहीं सरकार से खफा है और इसी खफा को कहीं ना कहीं ओवरकम करने के लिए सरकार ने पच्चीस सौ रुपये का एक जो है मेहरबान हुए कि चलो पच्चीस सौ रुपये देते हैं बेरोजगारों को। लेकिन अब ये पच्चीस सौ रुपये किनको मिलेगा और क्या होगा, इसका एक जो डाटा है वो अलग से तैयार किया जाएगा। वैसे तो अनेक घोषणाएं की गई, लेकिन जो बेरोजगार से संबंधित है हम उस पर विशेषकर बात करेंगे। तो फिलहाल ये घोषणाएं हुई और साथ में देखिएगा आज जो है पांच मंत्री, पांच मंत्रियों से चर्चा की गई। अब इस पांच मंत्रियों में कौन के कौन कौन थे अगर मैं बताना चाहूँगा तो महिला एवं बाल विकास मंत्री थी, साथ में राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग के मंत्री थे, साथ में उच्च शिक्षा विभाग के मंत्री थे, खाद्य मंत्री थे, लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी मंत्री थे, इस प्रकार से, और जो मुख्य सचिव है ये सब। इसके यहाँ पे हुआ ये क्योंकि अभी जो जैसे बेरोजगारों को बेरोजगार भत्ता दिया जाएगा तो लगभग 500 करोड़ रुपए का जो एक मोटा-मोटा अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि 500 करोड़ रुपए इसमें आएगा बजट में। तो जो बाकी विभाग से कुछ कुछ योजनाएं हैं उसको थोड़ा सा मितव्ययिता दिखाई जाए, इस प्रकार से कम खर्चे में चलाया जाए, इस प्रकार से चीज़ें। साथ में वहाँ पे इस बात पर भी डिस्कशन किया गया है कि जो भी जितने भी पद खाली है उसको मध्य प्रदेश की तर्ज पर जो है भरा जाए। जैसा कि मध्य प्रदेश में भी आप देखे होंगे कि एक लाख पद भरना है, अब वहाँ पे भी एक लाख पद को चरणबद्ध तरीके से भर रहे। उसी प्रकार से यहाँ पे भी स्पष्ट संदेश दे दिया गया कि भैया आप लोग के यहाँ डिपार्टमेंट में जितने भी पद खाली है उसको एक जो प्रॉपर प्लान बनाए और प्रॉपर प्लान बनाने के बाद भर्ती विज्ञापन जारी करे और उस पर रिक्रूटमेंट करे। एक तरफ जहाँ पे ये सारी चीज़ें हैं, दूसरी तरफ गवर्नमेंट ये नहीं सोच पा रही है कि हम 50 परसेंट पर भर्ती करें, अंठावन परसेंट पर भर्ती करें कि जो कि छिहत्तर परसेंट पर भर्ती करें, क्योंकि छिहत्तर परसेंट तो अभी हुआ नहीं है। इस सब ये सब अलग से चल रहा है। दूसरी तरफ जो जिला एवं सत्र न्यायालय है, जितनी भी वैकेंसियां निकली थी जिला एवं सत्र न्यायालय में, सब अपने अपने अलग अलग डेट पे शुद्धि पत्र जारी कर रहे हैं। जैसा कि आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, ये एक चौथा जिला है जिसमें जिला एवं सत्र न्यायालय में 24 जनवरी को शुद्धि पत्र जारी किया गया और शुद्धि पत्र जारी करके बताया गया कि भैया अंठावन परसेंट असंवैधानिक घोषित कर दिया गया था और उसके बाद फिर अब ये जो भर्ती है वो 50 परसेंट आरक्षण पर हो रही है। एक बात। दूसरी बात, फिर से इसमें जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं 6 फरवरी तक। तो अभी अगर आप लोगों ने आवेदन नहीं दिया है तो जैसा कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, स्टेनोग्राफर ये सब पद जो है उस पर आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं और ये जो भर्ती होगी अब जो है 50 परसेंट आरक्षण पर होगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक तरफ राज्य शासन असमंजस में है तो दूसरी तरफ जो हाई कोर्ट और जो जिला एवं सत्र न्यायालय है उन्होंने अपना जो है भर्ती का जो तरीका है वो बदला है। तो इससे जो है कहीं ना कहीं युवा ताक लगाए बैठे कि जो है राज्य सरकार भी ये जो पचास परसेंट आरक्षण वाला है वो जारी करे। एक तरफ यहाँ आप देख रहे होंगे कि आपकी स्क्रीन पर भी शो हो रहा होगा पचास परसेंट आरक्षण पर नियुक्तियां अटकी है, लेकिन एक ऐसा विभाग है जिसने बहुत ही अच्छे तरीके से, देखिए आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, सीधा सीधा जो अंठावन परसेंट वाला केस था उसका केस नंबर लिख दिया है और सीधा सीधा बता दिया भैया ये अधीन रहेगा। ठीक, तो अब यहाँ पे सीधी सी बात है, नियुक्तियां भी दे दी जाएगी और सारी चीज़ें हो रही है। तो लोग यही अपेक्षा कर रहे हैं कि जो पूरी जो भर्तियां हैं रुकी हुई उसको कम से कम इसी पैटर्न पर है कि जो भी कर रहे हैं उसमें एक पॉइंट लिख दे कि ये जो भी हो रहा है वो उस केस क्रमांक के अधीन रहेगा। जब भी उसका केस डिस्पोज होगा या जो भी उस केस पे निर्णय होगा आगामी समय में तो उसके अधीन रहेगा। एक तरफ जो ये सारी चीज़ें चल रही है तो दूसरी तरफ वहाँ पे वित्त विभाग में भर्तियों के लिए प्रस्ताव को की जो अनुमति है वो मिलते जा रही है कंटिन्यू, क्योंकि कहीं ना कहीं सरकार को बेरोजगारी भत्ता देना बहुत महंगा पड़ सकता है, क्योंकि छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा बेरोजगार है।
एक तरफ ये सारी चीज़ें चल रही, तो दूसरी तरफ पूर्व मुख्यमंत्री जी ने भी एक तंज कसा है कि कहाँ छत्तीसगढ़ में बेरोजगार है ही नहीं, उनका ये कहना है। तो कहीं ना कहीं इस पर एक आलोचनाएं भी हो रही है। तो कहीं ना कहीं राज्य सरकार जो है अब जो है भर्तियों जो बेरोजगार पर एक विशेष फोकस कर रही है, कारण वही है क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पे छत्तीसगढ़ में बेरोजगार, जो शिक्षित बेरोजगार जिसको बोल सकते हैं, वो एक कॉम्पिटिशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं सरकार जो कि वैकेंसियाँ निकालने में कहीं ना कहीं अभी आरक्षण के कारण जो पेच फंसा हुआ है उस पर अनुमति तो कंटिन्यू मिल रही है, परंतु वो जो ज़मीनी स्तर पर जो भर्तियाँ निकलनी चाहिए वो नहीं मिल पा रही है। तो यही सारी चीज़ें चल रही है। इसी वजह से जो बेरोजगार है वो कहीं ना कहीं आक्रोशित है, क्योंकि बेरोजगारी भत्ता देने से एक बेरोजगार खुश नहीं होगा। खुश तब होगा जब उसको तीस हज़ार, बीस हज़ार वाली एक सरकारी नौकरी मिलेगी, और वो तब मिलेगी जब वैकेंसियाँ निकलेगी और उस वैकेंसियों की वो तैयारी करेगा। तो गवर्नमेंट से भी यही कि बेरोजगारी भत्ता देना अच्छी बात है, चलिए आप अच्छा कदम है बेरोजगारों के लिए, लेकिन कहीं ना कहीं भर्तियां निकालिए और जितना ज़्यादा हो सके लोगों को इसमें सम्मिलित होने का मौका दीजिए, जिससे कि लोग अपना काम कर सकें। तो आज का वीडियो यहीं तक। आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पॉजिटिव रहें।